हेलो दोस्तों, welcome to the movie diaries. दोस्तों, आज की फिल्म थीब कहानी वर्ल्ड वॉर वन 1916 के दौरान शुरू हुई, जब अरब रिवॉल्ट्स ने ब्रिटिशर्स के साथ मिलकर ओटोमन एम्पायर के खिलाफ जंग शुरू कर दी थी। साल 1916 साउथर्न जॉर्डन के दूर दराज रेगिस्तान से कहानी शुरू हुई। हम उसी रेगिस्तान में एक लड़के को देखते हैं, नाम है थीब। उसके पास एक गधा भी है। वो अपने बड़े भाई हुसैन के साथ इसी बीहड़ में रहता है। माँ और पिता काफ़ी पहले ही गुजर गए। दोनों भाई होवाइटैट ट्राइब से हैं, जिसे बेडू ट्राइब भी कहते हैं। बेडू एक नोमैडिक अरब ट्राइब है, जो कि अरेबियन पेनिनसुला के डेजर्ट रीजन में पाए जाते हैं। नोमैडिक से आप समझ गए होंगे कि इनका कोई एक ठिकाना नहीं होता। ये सालों साल उसी बीहड़ रेगिस्तान में अपने सफ़र पर रहते हैं। इनका असली काम था श्रद्धालु परिवारों को उनके तीर्थ स्थलों तक पहुंचाना, क्योंकि इन्हें रास्तों की अच्छे से जानकारी होती थी। उस वक्त जॉर्डन भी ओटोमन एम्पायर का हिस्सा था। जैसा कि हम जानते हैं, ओटोमन पार्टीशन के बाद उसमें से नौ देश निकले थे, जिसमें से एक जॉर्डन भी था। उनके पास दो ऊँट भी है। उनके पास एक राइफल भी थी। वक्त मिलने पर हुसैन कभी-कभी थीब को निशाना लगाना सिखाता। वो थीब से बहुत प्यार करता था। माँ पिता के जाने के बाद एक वही थीब का सब कुछ था। वहाँ झुग्गियाँ लगाकर कुछ और भी नोमैडिक शेख्स रहते थे, जो रात समय बिताने के लिए आपस में जुआ खेलते। उसी रात कैंप में दो लोग और आए, दोनों ही मुसाफिर, जिसमें से एक शेख है और दूसरा एक ब्रिटिश ऑफिसर था, नाम है एडवर्ड। उन दोनों को अरब रिवॉल्ट के समूह से मिलना था। उस शेख ने अपना नाम मर्जी बताया, जो कि एडवर्ड को गाइड करके अरब रिवॉल्ट के पास ले जा रहा है। थीब ने आज से पहले किसी ब्रिटिश को नहीं देखा। देखने में तो वो सबसे अलग मालूम पड़ता है। शरीर के रंग से लेकर उसके कपड़ों तक सब कुछ उनसे अलग था। यहाँ तक कि उसकी भाषा भी अलग थी। वहाँ मर्जी और एडवर्ड की काफ़ी खातिरदारी की गई। थीब बार बार एडवर्ड की तरफ देखने लगा। उसके मन में जिज्ञासा उठने लगी, आखिर कौन है ये विदेशी, किस देश से है। रात उन्होंने दोनों मेहमानों के लिए मीट बनाया, पर एडवर्ड को शायद मीट का स्वाद पसंद नहीं आया, इसलिए वो उठ गया। थीब ने उसके हाथ धुलवाए। रात मर्जी के पूछने पर एक शख्स ने बताया कि थीब के पिता काफ़ी पहले ही गुजर गए, जो कि इस ट्राइब को लीड करते थे। एडवर्ड ने शेख को सिगरेट ऑफ़र की। थीब बार बार अपने भाई हुसैन से पूछता कि आखिर उस एडवर्ड ने क्या कहा, ये किस तरह की भाषा है। रात थीब उस सोए हुए एडवर्ड को देखने लगा। वो काफ़ी लंबी साँसें ले रहा था।
शायद से रेगिस्तान में ठंड ज़्यादा थी या तो उसे किसी तरह का दौरा पड़ रहा था। सुबह थीब हाथों में आईना पकड़े उस एडवर्ड की तरफ देख रहा था। आखिर उसने एडवर्ड से पूछ ही लिया, क्या तुम राजकुमार हो? पर एडवर्ड को उनकी भाषा बिल्कुल भी नहीं आती। थीब उसकी रखी हुई चीज़ों को उठाकर देखने लगा। उसकी नज़र पास रखे एक संदूक पर पड़ी और वो उसे देखने लगा। जैसे ही उसने संदूक को हाथ लगाया, एडवर्ड उस पर चिल्लाया और उससे संदूक छीन लिया। थीब डर कर अपने भाई के पास चला गया। यहाँ हमें पता चला कि मर्जी और एडवर्ड को रोमन वेल तक पहुँचाना है, जहाँ उसे अरब रिवॉल्ट के कुछ लोग मिलेंगे, पर उसके लिए उन्हें किसी गाइड की ज़रूरत थी। वहाँ बैठे शख्स ने बताया, रोमन वेल जो कि तीर्थ यात्रा के रास्ते में है, पर जब से ओटोमन रेलवे आया है उस रास्ते का इस्तेमाल करना लोगों ने लगभग छोड़ ही दिया है और अब उस रास्ते से लोग जाते नहीं, क्योंकि वहाँ हर वक्त डाकू नज़र गड़ाए बैठे रहते हैं। मर्जी के गुजारिश करने पर शेख ने मर्जी से कहा कि हुसैन उन्हें रोमन वेल तक पहुँचा देगा। थीब ये सब छिप कर सुन रहा था। यहाँ तीनों अपने सफ़र के लिए निकल पड़े। अपने भाई को जाता देख थीब काफ़ी उदास हो गया। शायद उसकी भी इच्छा इस सफ़र पर जाने की थी। जब वो थोड़ी दूर पहुँच गए तो थीब अपने गधे पर बैठ उनकी तरफ निकल गया। उसे जाते जाते शाम हो गई, पर हुसैन कहीं दिखाई नहीं दे रहा और गधा भी थक चुका था। वो उस पर से उतर कर उसे खींचने लगा, पर गधा उसके साथ आने को राजी नहीं। काफ़ी कोशिश करने के बाद थीब ने उसकी रस्सी छोड़ दी और वो वहाँ से अपने भाई की खोज में निकल गया। थोड़ी दूर जाकर उसे ऊँट के ताज़े पैरों के निशान दिखाई दिए। वो उसी पैरों के निशान को फॉलो करते हुए आगे बढ़ा। शायद वो अभी ज़्यादा दूर नहीं पहुँचे होंगे। आगे रेगिस्तान ख़त्म हो गया। अब उसके पैर किसी बंजर ज़मीन पर पड़ने लगे, जो ज़मीन सूख कर फट चुकी थी। अब अंधेरा होने को था। तभी उसकी नज़र दूर जलती हुई आग पर पड़ी। उसका भाई हुसैन वहीं था। सुबह हम देखते हैं वहाँ मर्जी और एडवर्ड के बीच बहस चल रही थी कि वो थीब को अपने साथ नहीं ले जा सकते, आगे काफ़ी खतरा है और अगर हुसैन अपने भाई को वापस कैंप ले गया तो वो दोनों अपने मंजिल तक नहीं पहुँच पाएंगे। अब उनके पास कोई दूसरा उपाय नहीं था सिवाय थीब को अपने साथ ले जाने के। अब वो सभी एक घाटी से होकर गुजरने लगे। आगे एक जगह वो रुक गए क्योंकि यहाँ से डाकुओं का खतरा बढ़ जाता है, पर एडवर्ड को कैसे भी करके मंजिल तक जल्द से जल्द पहुँचना था, इसलिए वो आगे बढ़ने लगे। रात वो एक जगह रुक गए। थीब एडवर्ड की वॉच को देखने लगा जिसमें उसकी पत्नी की तस्वीर लगी थी। वहाँ ना तो थीब को एडवर्ड की भाषा समझ आती थी और ना एडवर्ड को उन सब की। रात मर्जी संगीत गाने लगा जिसे सुन सब वहीं सो गए।
सुबह उठकर उन्होंने अपना सफ़र फिर शुरू किया। सुबह उस तड़कती धूप में सफ़र काफ़ी लंबा मालूम पड़ने लगा। उन्हें काफ़ी दूर छह लोग ऊँट पर सवार दिखाई दिए। थोड़ी देर को वो रुक गए, कहीं वो डाकू तो नहीं, पर उन्हें लगा शायद कोई तीर्थयात्री होंगे। ये सोच के वो आगे बढ़ गए। आगे वो एक घाटी में रुक गए। एडवर्ड और मर्जी मैप्स के बारे में बातें करने लगे। वहीं हुसैन खाने के लिए रोटियां पका रहा था। थीब की नज़र अभी भी एडवर्ड की संदूक पर गड़ी थी। उसे संदूक के भीतर देखने की उत्सुकता बढ़ने लगी कि आखिर इसके भीतर है क्या। उसने अपने भाई हुसैन से पूछा, मैं जब भी उस संदूक को छूने की कोशिश करता हूँ, एडवर्ड न जाने क्यों गुस्से में आ जाता है। हुसैन ने बताया, उस संदूक में वो अपना सोना रखते हैं। थीब उस संदूक के पास गया, तभी एडवर्ड ने उसे धक्का देकर हटा दिया। इतने में हुसैन एडवर्ड से हाथापाई कर बैठा, क्योंकि वो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई थीब को हाथ लगाए। पर मर्जी ने मामले को संभाल लिया। हुसैन ने भी थीब को समझा दिया कि वो दोबारा से उस संदूक को हाथ न लगाए। उसके बाद वो आगे सफ़र पर निकल गए। थोड़ी देर बाद सभी उस रोमन वेल तक पहुंच गए। शायद मर्जी से यहाँ उसके साथी मिलने वाले थे। मर्जी और हुसैन डाकुओं पर नज़र रखने लगे। एडवर्ड कुएं से पानी निकालकर अपना मुंह धोने गया। उसने देखा पूरा पानी खून से लाल हो चुका है। सबने कुएं में देखा, भीतर दो लाशें पड़ी थी। शायद ये डाकुओं का काम था। अब वो सभी वहाँ से भागने लगे। यहाँ उन्हें पता चल चुका था कि उन पर नज़र रखी जा रही है। उन्होंने दूर कुछ लोगों को ऊँट पर आते देखा, लेकिन ये मर्जी के आदमी नहीं लग रहे थे। मर्जी ने उनसे इशारों में संकेत मांगा, पर उनका कोई जवाब नहीं आया। यहाँ उन्हें समझ आ गया कि वो इस घाटी के लुटेरे हैं। सभी वहाँ से भागने लगे। रात वो एक जगह रुक गए। उस घाटी में तूफान तेज था। मर्जी और एडवर्ड के बीच बहस चलने लगी। एडवर्ड का कहना था वो इन दोनों को और अपने साथ नहीं ले सकते, पर मर्जी का कहना था कि वो दोनों को ऐसे नहीं छोड़ सकता, क्योंकि वो इन्हें यहाँ अपनी जवाबदारी पर लाया है। दोनों के बीच की बातचीत हुसैन और थीब को बिल्कुल भी नहीं समझ आ रही थी, क्योंकि दोनों इंग्लिश में बात कर रहे थे। सुबह मर्जी और एडवर्ड वहाँ से निकल रहे थे। हुसैन के पूछने पर मर्जी ने बताया कि उनका सफ़र यहीं तक का था, अब वो अपने कैंप वापस लौट सकते हैं। उनके जाने के बाद हुसैन ने अपना सामान पैक करना शुरू किया, क्योंकि उसे पता था एडवर्ड और मर्जी इस बीहड़ में भटक सकते हैं और उन्हें अच्छे से यहाँ की जानकारी भी नहीं।
शायद दोनों प्यास से ही मर जाएं, पर थीब ने उसके साथ आने से मना कर दिया। थोड़ी बहस के बाद आखिरकार थीब मान गया और दोनों उनके साथ आगे निकल गए। थोड़ी देर बाद वो एक दूसरे कुएं के पास पहुंच गए। सभी बहुत प्यासे थे। उन्होंने कुएं से पानी निकालकर पीना शुरू किया। तभी एक गोली आकर एडवर्ड के सीने में लगी और वो वहीं मर गया। उसके बाद मर्जी और दोनों भाई यहाँ वहाँ भागने लगे। वहाँ लुटेरे आ गए थे। मर्जी जाकर एडवर्ड के शरीर को खींचने लगा, शायद एडवर्ड जिंदा था। तभी गोली आकर मर्जी के सिर में लगी और वो वहीं ढेर हो गया। अब वहाँ सिर्फ हुसैन और थीब बच गए थे और उनका अब यहाँ से बच के निकल पाना भी काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि जहाँ ऊँट था वहीं लुटेरों का समूह खड़ा था। बिना ऊँट के यहाँ से भागना यानी कि मौत को दावत देने जैसा था। दोनों भाई भागकर घाटी के ऊपर चढ़ गए और हुसैन वहाँ से उन पर गोलियाँ चलाने लगा। दो डाकू वहीं ढेर हो गए। डाकुओं ने उन दोनों को सरेंडर करने को कहा, पर ऐसा करने पर भी वो दोनों को मार देते और अगर हुसैन ने ऊँट खो दिए तो वो यहाँ ऐसे ही भूख प्यास से मर जाएंगे, क्योंकि रेगिस्तानी सफ़र बिना ऊँट के नहीं तय किया जा सकता। धीरे धीरे शाम हो गई और देखते देखते पूरी घाटी में एक घना अंधेरा छा गया। चांद सर पर था। उन लुटेरों के बातचीत की आवाज़ उन्हें ऊपर तक सुनाई दे रही थी। रात हुसैन ने बताया, अगर उसे यहाँ कुछ हो जाता है तो थीब घाटी के और ऊपर चला जाए और ख़तरा टलने के बाद कुएं के पास इंतज़ार करे, कोई ना कोई मुसाफिर उसकी मदद को ज़रूर आ जाएगा। शायद हुसैन को अपनी मौत का अंदेशा लग चुका था। रात डाकुओं ने उसके ठिकाने को देख लिया और गोली चलाने लगे। वो थीब को लेकर वहाँ से भागने लगा। तभी हुसैन को गोली लगी और वो मारा गया। थीब भागने लगा। अंधेरे की वजह से उसे कुएं का पता नहीं चला और वो उसी कुएं में जा गिरा। उस कुएं की रस्सी पकड़ वो लटक गया। एक डाकू ने उसे देख लिया और उस पर गोलियां चलाने लगा, पर पत्थर की आड़ से थीब को गोली नहीं लग पा रही थी, इसलिए उन्होंने उस कुएं की रस्सी काट दी जिससे वो बाहर न निकल पाए। पर वो किसी तरह चट्टान के सहारे कुएं में लटका रहा। कुछ ही देर में सुबह हो गई। थीब अब भी कुएं में था। वो कुएं से निकलने की तरकीब लगाने लगा, क्योंकि शायद ही यहाँ कोई उसे बचाने आएगा। चट्टान के सहारे किसी तरह वो ऊपर की तरफ आ गया और थककर कुछ देर वहीं लेट गया। अब सूरज सिर पर आ गया था। थीब उठा और अपने भाई को तलाश करने लगा, पर हुसैन की मौत तो रात ही हो चुकी थी। भाई को देख थीब रोने लगा। कुछ देर वो उसी तरह अपने भाई के शव पर लेटा रहा और उसी रेत में उसे दफन कर दिया। एक बड़ा सा पत्थर लाकर उस पर रख दिया। वहीं बैठे बैठे उसे शाम हो गई। उस घाटी में तरह तरह की आवाज़ें सुनाई देने लगी।
शायद ये आवाज़ वहाँ रहने वाले जानवरों की थी। वो डर के घाटी के ऊपर चढ़ गया, जैसा कि हुसैन ने उससे पहले ही कहा था। रात वो वहीं बैठा रहा। सुबह नीचे आया। प्यास जोरों की लगी थी, पर पानी पी नहीं सकता क्योंकि रस्सी तो लुटेरों ने काट दी थी। यहाँ तक कि वो सभी ऊँट और सामान को भी अपने साथ लेकर चले गए। थोड़ी देर बाद उसकी नज़र सामने से आते हुए एक ऊँट पर पड़ी। जब वो ऊँट के पास गया तो उस पर एक घायल शख्स था। ये शख्स कोई और नहीं, उन लुटेरों में से एक था। वो बेहोश था। उसने ऊँट को किसी तरह नीचे बिठाया और उस शख्स को नीचे गिरा दिया। उसने देखा उसके पास रस्सी है जिसमें वाटर बैग भी लगा था। उस रस्सी से पानी निकालकर उसने अपनी प्यास बुझाई। वो शख्स अब भी बेहोश था। थीब ने सोचा किसी तरह ऊँट को लेकर यहाँ से निकल जाए, पर उसे ऊँट की सवारी करना नहीं आता। उसने काफ़ी कोशिश की, पर वो ऊँट अपनी जगह से नहीं खड़ा हो रहा था। उसने उस लुटेरे के सभी थैलों को चेक किया जिसमें एडवर्ड का संदूक भी था। अब रात होने को थी। उसने वहाँ पत्थरों से आग जलाई क्योंकि रात वहाँ ठंड काफ़ी बढ़ जाती थी। सुबह जब थीब की नींद खुली तो उसने देखा वो शख्स उसकी तरफ ही देख रहा था, पर वो घायल था जिस वजह से वो चल नहीं सकता। वो शख्स पानी मांग रहा था। थीब उसे वाटर बैग में पानी ले गया, पर साथ ही वो डर भी रहा था कहीं ये लुटेरा उसके भाई की तरह उसकी भी जान न ले ले। रात यही वो शख्स था जिसने उसके भाई पर गोली चलाई थी। थीब ने उसकी गन छीनकर उस पर निशाना लगा दिया। थीब का मन तो यही कर रहा था अभी इसी वक्त इस शख्स की जान ले ले, पर वो ऐसा नहीं कर सका। उस शख्स ने उसे पकड़ने की कोशिश की, पर थीब वहाँ से भागने लगा और मदद के लिए आवाज़ देने लगा। वहाँ उस बीहड़ में कोई नहीं था। वो शख्स भी चिल्लाने लगा। अगर थीब ने भागने की कोशिश की तो वो उसे जान से मार देगा, क्योंकि वहाँ एक वही शख्स है जो उसकी मदद कर सकता है। थोड़ा सोचने के बाद वो वापस वहीं लौट गया। रात वो शख्स घिसकते हुए उसके पास आया। उसने थीब को यकीन दिलाया कि उसे डरने की ज़रूरत नहीं। उसने अपना नाम हसन बताया, पर थीब को उस पर भरोसा नहीं, इसलिए वो अपनी गन उस पर ताने हुए था। उसने थीब से कई सवाल किए कि वो यहाँ उस ब्रिटिश शख्स के साथ क्या कर रहे थे, पर थीब ने उसके एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया। उसे बस अपने भाई की मौत का दुख सता रहा था। सुबह हम देखते हैं थीब सो रहा था। तभी उस लुटेरे ने उससे बंदूक छीन ली, पर उसने उस पर गोली नहीं चलाई। थीब फिर वहीं सो गया। थीब ने उसे रोटी बना कर दी।
आधी रोटी उसने थीब को दी और साथ ही उसे चेतावनी दी कि वो उसे धोखा देने की कोशिश बिल्कुल ना करे। उसके बाद वो खंजर से अपने पैर में लगी गोली को निकालने लगा, पर निकल नहीं पाया। इसके लिए उसने थीब की मदद मांगी। थीब ने किसी तरह से उसके पैर की गोली निकाल दी। अब उसने खंजर को गर्म करके लाने को कहा। उसने रिवॉल्वर थीब को वापस दे दी, अगर उन पर कोई मुसीबत आ जाए तो थीब उनसे लड़ सके। उसके बाद गर्म खंजर को उस शख्स ने अपनी चोट पर लगा लिया, जिससे वो वहीं बेहोश हो गया। थीब वहीं बैठा उसके होश में आने का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर बाद उसे होश आया। उसके पास एडवर्ड की सिगरेट और लाइटर भी थी। यहाँ हमें पता चलता है कि उसके लुटेरे साथियों ने ही उसे धोखा दे दिया, जो उसे घायल अवस्था में छोड़कर चले गए। दूसरे दिन वो अपने सफ़र पर जाने के लिए तैयार बैठे थे। थीब अपने भाई से आखिरी अलविदा लेने लगा। उसके बाद वो ऊँट पर उसके साथ बैठ सफ़र पर निकल गया। उन्हें चलते चलते रात हो गई। उस रात के अंधेरे में भी सब कुछ साफ दिखाई दे रहा था। उन्होंने वेस्ट की तरफ सफ़र जारी रखा। सुबह उन्होंने खुद को ओटोमन रेलवे ट्रैक पर पाया और वो उसी ट्रैक को फॉलो करते रेलवे स्टेशन की तरफ आगे बढ़ने लगे। उस शख्स ने बताया कि यही रेलवे ट्रैक उनकी बर्बादी का कारण है, जो कि ब्रिटिशर्स ने बनाया है। अब इस रेलवे का इस्तेमाल श्रद्धालु और ओटोमन सोल्जर्स करते हैं। जो सफ़र ऊँट द्वारा महीनों में तय किया जाता था, इससे वो सफ़र सिर्फ एक हफ्ते में तय किया जा सकता है। वहाँ कुछ अरब रेवोल्यूशनरीज उन्हें मिल गए, जो कि ओटोमन्स के खिलाफ लड़ रहे थे। ये सभी एक ब्रिटिश ऑफिसर की तलाश में थे, जिसमें साथ मिलकर उन्होंने हेजेस रेलवे स्टेशन का अटैक प्लान किया था। शायद वो ऑफिसर एडवर्ड ही था। उन्होंने सवाल किया कि तुम कौन हो? हसन ने उनसे झूठ कह दिया कि मैं तीर्थ यात्रा करवाने वाला गाइड हूँ। जब उन्होंने पूछा कि तीर्थयात्री कौन है, तो उसने बताया उसके पीछे बैठा लड़का ही तीर्थयात्री है, जिसे वो मक्का ले जा रहा है। पर उन्होंने बताया कि मक्का बिल्कुल उसकी उल्टी तरफ है, वो गलत दिशा में सफ़र कर रहे हैं। उन्होंने उसके पास ब्रिटिश गन देखी तो उन्हें उस पर शक हुआ, पर हसन ने बताया कि ये गन उसने इजिप्ट से खरीदी थी। उन्होंने इस बारे में थीब से पूछा कि क्या उसने किसी ब्रिटिश ऑफिसर को यहाँ आसपास देखा है, पर थीब ने इस बात से साफ इनकार कर दिया। इसके बाद वो रेवोल्यूशनरीज अपने रास्ते चले गए। रात दोनों एक जगह रुक गए। उस शख्स ने थीब को अपनी अरब यात्रा से जुड़े कई किस्से सुनाए कि वो पूरा अरब घूम चुका है। सुबह फिर वो उसी ट्रैक को फॉलो करते हुए आगे बढ़ने लगे। वहाँ काफ़ी अरब रिवॉल्ट्स की लाशें पड़ी थी, जो ब्रिटिशर्स के साथ मिलकर ओटोमन एम्पायर से जंग लड़ रहे थे। कुछ देर बाद वो रेलवे स्टेशन पहुँच गए। उस शख्स ने अपनी रिवॉल्वर को वहीं ऊँट के थैले में रख दिया।
और थीब को वहीं बाहर इंतज़ार करने को कहा। वो भीतर ओटोमन ऑफिसर से मिलने गया। थीब भी उसके पीछे पीछे भीतर चला गया। उसने उस ऑफिसर को कुछ सामान दिए, जो कि एडवर्ड के कुछ कीमती सामान थे, जैसे कि उसकी वॉच और कुछ दस्तावेज और साथ ही वो लकड़ी का बॉक्स, जिसके भीतर देखने को थीब न जाने कब से उत्सुक है। जब उस ऑफिसर ने उस बॉक्स को खोला तो भीतर एक डेटोनेटर था। यहाँ पता चलता है कि उस बॉक्स में एक तरह का विस्फोटक था, जिससे वो रेलवे ट्रैक को उड़ाने वाले थे। और ये बॉक्स लेकर एडवर्ड अरब रिवोल्ट्स के पास आ रहा था, पर उसे आने में देर हो गई, जिससे सभी सोल्जर्स मारे गए। शायद इसलिए एडवर्ड थीब को बॉक्स छूने नहीं दे रहा था, क्योंकि उसमें एक विस्फोटक था। जब उस ऑफिसर ने पूछा कि ये सारी चीज़ें तुम्हें कहाँ से मिली, तो हसन ने फिर झूठ कह दिया कि ये सब उसने इजिप्ट से ख़रीदा था। इस सामान के बदले ऑफिसर उसे चांदी के सिक्के देने लगा। उस ऑफिसर ने थीब को अपने पास बुलाया एक चांदी का सिक्का देने के लिए, पर हसन ने उस ऑफिसर को मना कर दिया और बताया कि थीब मेरा ही बेटा है। यहाँ थीब को पता चला कि हसन कितना मक्कार और धोखेबाज किस्म का इंसान है। फिर भी उस ऑफिसर ने थीब को एक सिक्का दे दिया, पर थीब ने सिक्का लेने से इनकार कर दिया। उसके बाद सभी सिक्के हसन ने ले लिए। थीब बाहर आया और थैले से रिवॉल्वर निकाल ली और हसन के बाहर आने का इंतज़ार करने लगा। हसन सिक्के गिनते हुए बाहर आया। जब उसने सामने देखा तो थीब उसकी तरफ बंदूक ताने हुए खड़ा था। हसन समझ गया इस बार उसकी मौत पक्की थी। थीब ने बंदूक चला दी और हसन वहीं मारा गया, क्योंकि अभी तक वो अपने भाई के मौत से नहीं उभर पाया था और हसन को मारकर उसने अपने भाई की मौत का बदला भी ले लिया। वो ऑफिसर बाहर आया। थीब ने बताया कि इस शख्स ने उसके भाई की हत्या की थी। उसके बाद उस ऑफिसर ने थीब को वहाँ से जाने को कहा। वो उस ऊँट पर सवार होकर उस बीहड़ में निकल गया। उसे कुछ पता नहीं कि किस तरफ जाए। वो अपने कैंप भी नहीं लौट सकता, क्योंकि वहाँ भी उसका कोई नहीं। वो सामने पड़े विशाल रेगिस्तान की तरफ देखने लगा और कहानी इसी दृश्य के साथ ख़त्म हो गई। दोस्तों, इस फिल्म को ऑस्कर नॉमिनेशन मिला था। थीब एक जॉर्डनियन फिल्म थी। दोस्तों, अगर कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को subscribe ज़रूर कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए एक्सप्लेनेशन के साथ।